नमश्कार दाएंगल में आपका सौगत है, मैं आपके साथ अश्वीनी स्रोही, सबसे पहले नजर डालेंगे इस वक्त की खास हैडलाइन्स पर CBI का बड़ा एक्शन, भरस्ट अचार और हतियार की तसकरी को लेकर देश भर में 110 ठिकानों पर कीच्छा पिमारी मुख्य मंत्री अशोग गहलोत गुद्वार को पेश करेंगे राज्चे का बजट, यूवा महिलाएं किसान और व्यापारी को बजट से बहुत उम्मीदे राज्चे सरकार बन पड़े मार्गों पर फिट चलाएगी रोलडवेज बसें, परिधान मंत्री ने कहा जिन गावों में रोलडवेज बस नहीं, महां हो रहा नए मार्गों का सर्वें और राजिस्तान हाई कोर्ट ने नीट में OBC आरेक्शन पर जारी किया नोटिस, केंद्र राज्चे सरकार, MCI और NTA से मांगा जवाब ब्रश्टचार के खिलाफ बड़ी कारवाई करते हुए CBI ने देश भर में 110 ठिकानों पर 176 पिमारी की CBI ने भरश्टचार आपराधिक मिसकंडक्ट और हतियारों की अवैध तसकरी वगहरा के खिलाफ 30 ताजा मामले दर्ज किये हैं बताया जा रहा है कि देश के 19 राज्जियों और केंद्र शासित राज्जियों में छापेमारी हो रही है CBI इन दिनों बड़े पैमाने पर छापेमारी अभियान चला रही है दिल्ली के अलावा यूपी, उत्राखंड, ओडीशा, हिमाचल परदेश, पंजाब, हरियाना, आंधर परदेश, करनाटक और बिहार में छापेमारी चल रही है इसमें दिल्ली, भरतपुर, मुंबई, चंडिगड, जम्मू, श्रीनगर, पूने, जैपुर, गोवा, कानपुर, रायपुर, हैदराबाद, मदूरे, कॉलकाता, राची, बोकारो, लखनाव और अन्य शहर शामिल है इससे पहले, CBI ने 2 जुलाई को भी 18 शहरों में 50 जगहों पर छापे मारे थे रोहिंगिया मामले पर सुप्रिम कोर्ट अगस्त में अंतिम सुनवाई करेगा सुप्रिम कोर्ट ने सभी पक्षों को लिखित में दलीले पेश करने को कहा है कोट ने कहा है कि लिखित में दलीले पेश होने के बाद अंतिम सुनवाई अगस्त महा में होगी इसके लावा अवेद बंगलादेशी और रोहिंग्या घुसपैठियों वेपरवासियों की पहचान कर उन्हें देश से बाहर निकालने की मांगवाली याचिका पर भी सुनवाई होगी दरसल बीजेपी परवक्ता अश्विनी उपाध्याय ने याचिका दायर कर केंद्र सरकार के उस रुख का भी समर्थन किया है जिसमें भारत में रह रहे 40,000 से जादा रोहिंग्या मुस्लिमों की पहचान कर उन्हें म्यामार वापस भेजने की बात कही गई है याचिका में केंद्र और राज्य सरकार को बांगलादेशी नागरी को और रोहिंग्या समेथ सभी घुसपैठियों वे अवेध परवासियों की पहचान करने हिरासत में लेने और उन्हें वापस उनके देश भेजने का निर्देश देने की भी मांग की गई है कोंग्रेस नेता राहुल गांधी को एहमदाबाद कोर्ट ने मानहानी के एक मामले में तलब किया है कोर्ट ने राहुल से 9 अगस्त को कोर्ट में पेश होने का आदेश दिया है आज उनकी कोर्ट में पेशी होनी थी लेकिन वो कोर्ट नहीं पहुँचे रहुल के वकील ने कोट से मामले में रियायत की भी मांग की है उनके खिलाफ ये मामला भाजपा सदस्या ने दर्ज कराया था उन्होंने रहुल पर आरोप लगाया है कि रहुल ने मध्यप्रदेश में अप्रेल महा में चुनावी रैली के दोरान अमित शहा के खिलाफ आपत्ती जनक टिपणी की थी रहुल ने उन्हें हत्या का आरोपी कहा था रहुल ने 23 अप्रैल को रैली में अमित शहा के खिलाफ हत्या के मामले का हवाला दे कर हमला बोला था इस मामले में शहा 5 साल पहले बरी हो चुके हैं राहुल ने शहा के बेटे जै शहा पर भी व्रस्टा चार के आरोप लगाए थे केंद्र सरकार ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक के बाद सीमा पर होने वाली घुसपैट में कमी आई है केंद्रिय राज्यमंत्री नित्यानंद राय ने संसद में एक सवाल के जवाब में कहा कि 2018 की तुलना में 2019 के शुरुआती 6 महीनों में घुसपैट में 43 फीसदी कमी आई है नित्यानंद राय ने कहा सुरक्षा बलो की कोशिशों के चलते जम्मु कश्मीर के हालात सुधरे हैं और पिछले साल के मुकाबले इस साल जून तक घुसपैट में कमी आई है इस साल घुसपैट में 43 फीसदी तक की कमी आई है मही आतंकी हमलों में 28 फीसदी की कमी जातंकवाद को लेकर उनकी पॉलिसी जीरो टोलरेंस की है। पर 18,000 करोर रुपे जमा कराने होंगे। जाने का अपना मकसद इसपष्ट नहीं किया है। करनाटक में कॉंग्रेस और जन्तादल सेक्यूलर के 13 विधायकों के इस्तीफे पर विधान सबा स्पीकर केया रमेश कुमार का बड़ा बयान सामने आया है। इसपीकर ने राज़पाल वजुभाई वाला को खत लिख कर बताया कि कोई बागी विधायक उनसे नहीं मिला है। 13 में से 8 विधायकों के इस्तीफे कानून के मुताबिक नहीं है। मैंने इन विधायकों को पेश होने का समय दिया है। इसपीकर के इस कदम से करनाटक का संकट गहरा गया है। और साथ ही इन विधायकों के इस्तीफे को लेकर संशे भी। स्पिकर ने बताया कि उन्होंने विश्वास जताया है कि मैं सम्विधान का पालन करूँगा राज्य की मौजुदा राजनीतिक स्थिती से मेरा कोई संबंध नहीं है मैं सम्विधान के अनुसार काम कर रहा हूँ अभी तक मुझसे किसी विधायक ने मिलने का समय नहीं मांगा है अगर कोई मुझसे मिलना चाहता है तो मैं अपने दफ्तर में उपलब्ध रहूंगा मुझे जिम्मेदारी से फैसला करना है नियमों के अनुसार कोई समय सीमा तै नहीं है क्लोज में कहा गया है कि अगर स्पीकर को विश्वास है कि इस्तिफा अपनी इच्छा से दिया गया है तो उसे स्वीकार किया जा सकता है केंद्रिय बजट के बाद अप प्रदेशवासियों की निगाहे राज्य के बजट पर टिकी है राजस्तान के मुख्यमंत्री अशुक गहलोत बुध्वार को विधान सभा में राज्य का बजट पेश करेंगे सत्ता परिवर्तन के बाद लोगों को अब गहलोत सरकार के बजट से काफी उम्मीदे है प्रदेश वासियों की कई मांगे ऐसी हैं जो बर्सों से पूरी नहीं हुई है उनके पूरी होने की बाट जो हो रहे लोगों को उम्मीद है सीयम अशुक गहलोत उन्हें निराशन ही करेंगे मही लोग चुनाव के समय की गई गोशनाओ के लिए भी बजट में कुछ अच्छा होने की उम्मीद लगाए बैठे हैं प्रदेश के यूवा, बुजुर्ग, महिलाए, नोकरी पेशा, किसान और व्यापारी सभी की उम्मीदें परवान पर हैं गहलोत सरकार के सामने प्रदेश के आर्थिक विकास को पट्री पर लाना सबसे बड़ी चुनोती है इसके लिए प्रदेश में उद्योगिक निवेश के लिए बहतर माहुल की जरूरत होगी सरकार जानती है कि सभी युवाओं को सरकारी नोकरी देना मुम्किन नहीं है प्रदेश में उद्योगिक निवेश होना जरूरी है क्योंकि नए उद्योग लगे तो युवाओं को निजी छेतर में रोजगार के अवसर मिलेंगे मुख्यमंत्री ने बजट से पहले प्रदेश के व्यापारियों से बजट के लिए सुझाओ मांगे थे मुख्यमंत्री अशोग गहलोत अपने तीसरे कार्यकाल का पहला पूर्ण कालिक बजट बुधवार को पेश करने जा रहे हैं राज्य बजट को लेकर महिला एवं बाल विकास मंत्री ममता भुपेश ने कहा कि इस बार बजट में महिला का विशेस धियान रखा जाएगा बजट में आम आदमी और महिलाओं पर फोकस किया गया है महिला एवं विकास मंत्री ने कहा कि बजट में प्रदेश के चहु मुखी विकास की बात होगी बहुत महित्वपूर्ण है और महिलाओं के लिए भी बजट बहुत महित्वपूर्ण है तो निश्चित तोर पे हमारा बजट इस प्रकार का आएगा कि आप लोगों को लगेगा कि प्रदेश की जनता के हित में बजट लाये गया है परिवहन मंत्री परताफ सिंग्खाचरियावास ने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश भर में बस सेवा से वंचित गामों को बस सेवा प्रदान करने एवं राजस्थान राज्य पत्थ परिवहन निगम की बसों के बंद किये मारगों को पुनह प्रारंब करने का प्रयास कर रही है इसके लिए वर्तमान में सर्वे कराया जा रहा है परिवहन मंत्री ने मंगलवार को विधान सभा में प्रशनकाल के दोरान विधायकों की ओर से इस संबंध में पूछे गए पूरक प्रशनों का जवाब देते हुए यह जानकारी दी उन्होंने कहा कि पिछली सरकार में बेवज़ा बंद किये गए रोडवेज के संचालन मारगों का परिवहन विभाग एवं रोडवेज के अधिकारियों से सर्वे कराया जा रहा है जोड़ेगा वो कैसे आवागमन का साधन होगा कई गाओं तो इतने पुरे हाला आते हैं कि वहाँ पर जीप तक नहीं है तो उन गाओं को जहां पर कोई आवागमन का साधन नहीं उनको जोड़ना भी हमारी जिम्मेदारी है ऐसे मैंने डाइरेक्शन दिये हैं कि सब राजस्तान के रूटों का सर्वे किया जाए परिवयन युबाग के लोगों को मैंने काया कि उन गाओं को ढूंडिये जहां पर कोई साधन जाता नहीं है उनको हम साधन से देंगे प्राइवेट पर्मिट भी देंगे रोडवेट की बसे भी लेकर जाएंगे लेकिन साधन से जोड़ेंगे बाड़ी विधायक गिरिराद सिंग मलिंगा ने विधान सभा में पूर्व विधायक जस्वन्त सिंग पर लगे हत्या के आरोग का मामला उठाया है उन्होंने कहा कि पूर्व विधायक जस्वंत सिंग ने हत्या के मामले में अपनी राजनीतिक प्रभाव का उप्योग कर जाच अधिकारी बदलवा कर मामले को रफा दफा करवा लिया इसके चलते भाजपा सरकार ने परिवादी के साथ अण्याय किया और मामले में सबूतों को जाच अधिकारी ने अंदेखा किया विधायक मलिंगा ने सदन में बताया कि धौलपूर जिले के थाना निहाल गंज में परिवादी मान सिंग बेटे गोपाल ने दर्ज कराया था उसके बाद में वो सरकार बदल गई तो जो जाच अधिकारी था गुलाम नभी उसने में जाच में भाजपा के पूर विधायक जस्वन सिंगूजर को दोसी कराद देते हुए आप कहता है उसकी चार सीड़ी भी लखी है मेरे पास आप उसको भी ले सकते हैं आप देख सकत उसके बाद में सरकार से मांग करिए कि इसकी पुने अजाच कराई आए और बचार जो पीडित पच्चे उसको नया दिलाया जाए भाजपा विधायक अशोक लाहोटी ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पर आरोप लगाया है कि वे बजट को लेकर सीम से मिलना चाहते थे लेकिन उन्हें मिलने का समय नहीं दिया गया उन्होंने कहा कि वे मुख्यमंत्री को बजट के लिए सुझाव देना चाहते थे और कई बार उन्होंने सीम से मिलने के लिए संपर्क भी किया लेकिन सीम गहलोत ने उन्हें समय तक देना उचित नहीं समझा भाजपा विधायक अशोक लाहोटी ने बताया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से मुलाकात कर आगामी बजट के लिए कई महत्वपूर्ण सुझाव देना चाहते थे पूर्म महापोर ने कहा कि अशोक गहलोत के बुधवार को पेश होने वाले प्रदेश के बजट से उन्हें कोई उम्मीद नहीं है और ना सडक है यह जैपूर सहर की जो सेल्फ मेट कोलोनी है जिसको सरकार अवेद कोलोनिय कह रहे हैं ऐसी सेल्फ मेट कोलोनियों में लोग नर्किये जीवन जी रहे हैं बारीस आगई तो गुटनों गुटनों तक पानी बरा हुआ है इन सब के लिए कोई बजट का प्राउजान करें इसके लिए मैं मुख्यवंतरी जीसे मिलना चाह रहा हूँ सांगानेर की खुली जेल को इस्तानांतिक करें वहां पर एक दिल्ली हाट की तरह जैपूर सांगानेर हाट बनाया जाए लेकिन किसी प्रकार का उनके पास ना समय है ना वो बजट पे कोई सुजाव लेना चाहते हैं मुझे लगता है कल बजट के वल खाना पूर्ती पर आएगा राजस्थान हाई कोर्ट ने नीट परवेश परक्रिया में OBC आरक्षन दिये जाने के मामले में हाई कोर्ट ने राज्य और केंद्र के साथ-साथ MCI और NTA को भी नौटिस जारी किये हैं जस्टिस आलोक शर्मा की खंडपीठ ने यह जवाब समता अंदोलन समीती और अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए मांगा है याचिका करताओं की ओर से एडवोकेट शोभित तिवाडी ने अदालत को बताया कि संसद ने 15 अगस्त 2018 को 102 समविधान संशोधन में राश्ट्रिय पिछडा आयोग को समविधानिक दरजा देते हुए OBC निर्धारन की प्रकरिया तै कर दी है आयोग की सिफारिश पर संसद OBC वर्ग में आने वाले जातियों का अनुमोधन करके राश्ट्रपती को भेजेगी मही राश्ट्रपती की आग्या से देश में OBC जातियां अधिसूचित होंगी लेकिन संशोधन के बाद आज तक राश्ट्रपती ने किसी भी एक जाति को OBC में अधिसूचित नहीं किया है लेकिन फिर भी प्रदेश में होने वाले सभी भर्ती परिक्षाओं में OBC को आरक्षन दिया जा रहा है जो पूरी तरह असमवेधानिक है बहस सुनने के बाद खंडपीठ ने केंद्र और राज्य सरकार सहीद पाच को नोटिस जारी कर पूछा कि क्यों नहीं बिना OBC आरक्षन के ही नीट में परवेश दिया जाए आज के बुलेटिन में वस इतना ही बने रहे ये दायंगल के साथ नमस्कार ना फ्री का ग्यान ना बक्वास बस हर खबर पर आपका एंगल तभी तो नमबर वन है दायंगल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट चिपकाईए